हाई फ्रेंड्स विल्कम बैक टू मैं चानल फ्रेंड्स आज मैं आप सभी को यह माइकरम का बहुत ही सुन्दर सा माइकरम का मीरर विद्ध माइकरम का फ्लॉवर वाल हैंगिंग किस तरह से बनाते हैं वो बताने वाली हूँ फ्रेंड्स यदि वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लेस लाइक जरूर कीजेगा साथ में शेयर करना ना भूले इससे बनाने के लिए देखिए यहां पर हमें मिरर चाहिए 7.5 इंच की वन पीस टू पीस रिंग चाहिए 7.5 इंच साढ़े 7 इंच की दो पीस 1.5 इसके बाद दो कलर के इस तरह के हमें beight चाहिए पिंग कलर के beight चाहिए दानेदार और इसके बाद हमें दो कलर की माईकर म के काउड्स चाहिए अपनी चॉईस से लेना है उसके बाद लाइटर और सीजर तो चलिए श्टारट करते में बनाना और यहाँ पर देखिए फैन सड़े साथ इंच की रिंग ले लिए राउंड रिंग बड़ी वाली और इसकी अंदर अभी हमें कॉड्स को अटाइज करना है तो यहाँ पर मैंने यलो कलर का कॉड ले लिया है और इस कॉड्ड को मैंने डेढ़ मिटर में कट किया है 1.5 मिटर म तो इस तरह से हमें double करना है एए रिंग के उपर हमें attach करना हैं यह धिए रिंग के नीचे से हमें कॉट को फसा के और इस तरह से हमें निकालना है अब यहां पे-फिर से देखिए that ृस तरह से हमें फसाले 95 अधर करते हुए यानि में को हम डबल करें य। इस सेंटर का बीज का पॉइंट लेके और रिंग के ऊपर इस तरह से हमें फसाना है तो यहास पर दैख सकती है एल्लोग कलर की मैंने टोटल फॉर कॉट्स एताफ कर लिया है इसे के बाद यहा Commerce के बाद परफल वाले قौट को भी फसा लेना है रिंग के ऊपर कि अब यहाँ पर देखे फ्रेंच token और फोर पर्पल इस तरह से में ने दोनों कलर के फोर फोर कोट मे ने रिंग के ऊपर अटाच डिया है और अगे पो सेंगा सेम रहेगा फोर यलो फोर पर को इस Secret मे रिंग यह देखी इस तरह से यहलो फिर परपल इस तरह से फसाना है अब यहाँ पर देखी फ्रेंड्स रिंग के उपर मैंने सारी कॉट्स को एक करते हुए और लगा लिया है अच्छी तरह से यहाँ पर सारी कॉट्स को मैंने फिक्स कर दिया है रिंग के उपर और इसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहां पे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 यहां पे टोटल मैंने परपल कलर के 8 इस तरह से कॉट्स फसाया है यानि 44 कॉट्स मैंने फसाया है तो यहां पे टोटल 8 है तो इस तरह से यहां पे 32 कॉट्स अगे 32 आप यहां पे टोट्स मैंने के उपर और जेखिए यहां पे बाद फीरीच के अवी ससाड़ेश नकीच को लिए मिरीच कर ना है और सेकिन्डवाली इस तरह सुन्हालए अबी रिंगी एपुल्ट्स यहां पे डिटीच के सेवनपैंट 3 इंचा नहीं इंच की, अब यहां हम mirror की ऊपर से attach करेंगे, सो यहां पर देखिए friends, एक एक cord उठाना है, और second वाला जो ring है, यानि mirror के ऊपर से, जो हमने ring रखा है, उसमें से एक एक बार सारे cords को, देखिए इस तरह से हमें निकालना है, तो यहाँ पर देखिए friend नीचे के तरब ring और बीच में mirror फिर उस mirror के उपर ring इस तरह से रखने से जो mirror है वो बीच में अच्छी तरह से set हो जाएगा और सारे chords को हमें इसी तरह से एके करते हुए यहां पर ring के उपर attach करना है जिससे mirror बीच में अची तरह से fix हो जाएगा तो यह देखिए इस तरह से set करते हुए mirror को और ring पर हम chords को लगाते जाएंगे यहां पर अभी आपको इतना chord मैंने यहां पर लगा के दिखा दिया और ऐसे ही सारे chords को ring के उपर लगा लेना है यहां पर अभी देखिए friends और ring के उपर मैंने सारे chords को एके करते हुए अच्छी तरह से यहां पर मैंने fix कर लिया है इसके बाद purple color का जो chord है इसमें green और yellow में मैंने pink color के bits यहां पर पूरा round में bits डालके और इसे complete किया है मैंने और इसके बाद यहां पर देखिए friends yellow color के मैं यहां से four chord ले लूँगी सो यहां पर देख सकते है one two three four chord है side का एक एक chord हमने छोड़ दिया है बीच के दो chords को लेते हुए इसमें bits डाल दिया है अब यहां पर यह देखिए four chord ले लिया है अब इसमें हम simple knot लगंगे simple square knot so friends यहां पर मैंने four four chords को लेते हुए और उनके बीच का दो chord मैंने bits डाला है side का एकए chord छोड़ दिया है यह देखिए इस तरह से यहां पर भी मैंने बीच में 2 होड में bits डाल दिया है और side का एके chord छोड़ दिया है जिससे हमें यहां पर नॉट लगा सकती हो, फिर से यहां पर देखिए, परपल कलर का कॉड है, देखिए बीच में दो कॉड को लेके उसमें बिट्स डाल दिया है, साइड के कॉड लेके, सिंपल नॉट लगाना है, करदेश बीच से यहां के कॉड लगाना है, साय को 29 बॉट लूट लुट लगाना है, विर से यहां कॉड वजिच से यहां के क Lac rätt लेको लार देखिए, विर सिंपल लगानी से यहां क्ना परोगारी कKS भार देखिए, सद Żेरेता स्वें कॉड़ल लगारीında पर दो कर दो यहां पर देखिए फ्रेंज एक राउंड मैंने पूरा बीड्स के साथ सिंपल स्क्वेयर नॉट लगा के और पूरा राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया है इसके बाद फेर से देखिए यलो कलर के फोर कॉड़ लेना है दोनों नॉटों में से हमें दो-दो कॉड़ लेना है और यहां पर हम बीच में दो कॉड रखते हुए, यहां पर सिंपल स्क्वेर नॉट लगाएंगे, यह देखे इस तरह से, एक नॉट लगा दिया, दोनों तरब से कॉड लेते हुए, इसके बाद फिर से, यहां पर देखी फ्रेंड्स, परपल कलर के दोनों नॉट में से दो- तो देखिए, इस तरह से, यहां पर नॉट लगा दिया, वर्न, दो, थ्री, यहां पर तीनों में, मैंने बीच के बाद जो नॉट लगा था, दो इसके बाद एक-एक नॉट लगाके पूरा, यहां पर तयार कर दिया है, इतना, अब यहीतने में हमें डिजाइन बनाना है, तो यहां पर यलो कलर कर प्रेंडत करकिंगे तो यहांपे भी हम फोर कोड को भी हमें हाफ shouldn ab करके यहां फे लेंगे अब इसके बाद पर फ्रपल कलर के कोड पर जो यलो कलर के फोर कॉड आप अब इन्हें एके के इस तरह से देखी फ्रेंड्स उठा उठा के और परपल कॉड पे डबल डबल टाइम हमें रैप करना है अब भी फिर से सेकेंड कॉड ले लेंगे परपल और इसके उपर हमें यलो कलर के फोर कॉड को रैप करना है अब देखिए फिर से हमें थर्ड नंबर का कॉड लेना है और इसके उपर कॉड को रैप करना है अब यहां पर देखिए फ्रेंड्स फोर्थ नंबर का कॉड लेना है अब यहां पर देखिए फ्रेंड्स इस तरह से फोर्थ नंबर का जो कॉड है इससे भी मैंने यहां पर रैप कर लिया अभी दूसरी तरफ आ जाएंगे यहां पर परपल वाले कॉड को हाफ कर लेंगे फोर्थ ले लिया है दूसरी तरफ से और यहां से एक कॉड उठाना है हमें परपल वाला और यह देखिए इसके उपर अभी यलो कलर के सारे कॉड को रैप करना है जैसे इधर किया है वैसे तो यहां पर वन टो थ्री फोर यानि टोटल फोर कॉड से तो एक करते हुए इन क झाल कर लिया है और यहां से बीच से हमें दो कॉर्ड लेना है यानि दोनों तरफ से एक कॉर्ड और इसमें हमें ग्रीन कलर का बेट्स डाल देना है और यहां पर दिखिए फिर से हमें इस तरह से फोर्ड मिल गया और इंको लेते हुए सिंपल नॉट लगाना है बेट के साथ यहां पर बीट्स को हमें पेक कर लेना 000 यह दिखिए इस तरह से थिर दूसरे तरह भी प्रोसीजर है बाहर का दो नॉड और नॉड मैंसे दो कोड ले ते हुए simple नॉड लागा लेना है यहाँ अब यह देखिए इस तरह से यहाँ पर TIGHTLY नॉड लगा लेंगे और यहाँ पर देखिए दोनों नॉड में से हमें देखिए दो डो कोड मिल गया है तो इस तरह से four quad हो गए और यहां पर भी हमें एक not लगा लेना है यानि यहां पर हमें total four not लगा लेना है simple not four अब इसके बाद देखे friends four not लगाने के बाद अब यहां से starting से quad लेना है और quads को half करेंगे तो अभी इसके उपर यह जो तीन quad बची हुए इन्हें हमें double double time wrap कर लेना है दो दो बार हम यहां पर quads को wrap करेंगे यह देखे इस तरह से wrap करना है और यह तो टाइटली wrap करेंगे यह देखे रैप कर लिया अभी दूसरे तरब भी देखे friends four quad है यहां पर तो starting का quad ले लेंगे तीन quad बच जाएगा तो एक के करते हुए सारे quads को double double time हमें quads पर wrap कर लेना है तो यहां पर देखे दोनों तरब से quad wrap कर लिया लास्ट में जो एक के quad बच गया है इन्हें भी cross में करते हुए दूसरे के साथ wrap कर देना है तो अभी इसके बाद फिर से देखे friends यहां से starting से फिर से एक quad उठाएंगे और three quads को फिर से हमें wrap करना है double double time यहां स्टार्टिंग वाले ही quad पर हमें जो तीन आगे के quad हैं उन्हें double double time tightly wrap कर लियाना है यह देखे इस तरह से अभी दूसरे तरब भी देखे स्टार्टिंग वाला quad ले लेंगे और आगे के जो तीन quad बच हैं इन्हें में double double time wrap करना है तो अभी यहां पर देखे फ्रेंड लास्ट में फिर से एक एक quad बच गया है तो दोनों को cross में करते हुए और इस तरह से wrap कर लेंगे तो यहां पर देखे फ्रेंड इतना design complete हो गया है तो अभी यहां पर देखे फ्रेंड यह डिजाइन बनने के बाग अभी फिर से starting में यहां पर आ जाएंगे तो यह लो color का यहां पर four quad ले लेंगे और एक simple knot पहले लगा देना यहां पर यह देखे इस तरह से simple यहां पर देखे फ्रेंड यह जो स्टैटिक में जो design बनाई है रैप करते हुए वही आप यहां पर हमें design बनाना है तो यह लो color के जो quad यहां पर इससे half कर लेंगे यानि एक तरफ purple four और yellow four इस तरह से quad आ जाएगा तो एक एक purple quad पर हमें yellow रैप करते जाना है झाल यहां पर देखे दोनों तरफ purple color के quad को यलो से रैप कर दिया है और बीच का दो quad लेके इसमें green color का एक bits डाल दिया है बीच को डालने के बाद यहां पर अभी हम simple square knot continue कर लेंगे अब यहां पर देखे फ्रेंड लास्ट में four quad आ गया है अब इनको लेते हुए simple knot लागा लेना है तो यहां पर फिर से देखे फ्रेंड मैंने total four यहां पर नॉट लागा लिया है purple quad से तो अभी एक तरफ मैंने wrap कर लिया है दूसरी तरफ देखे फ्रेंड एक quad ले लिया है starting का और इसके आगे के जो तीन quad है इन्हें हमें double double time इस तरह से wrap कर लेना है यह देखे एक कोड उठा उठा के यहां पर इस तरह से में tightly wrap करना है quads को और last में देखे एक कोड बज़ेगा एक एक इन्हें भी एक दूसरे के साथ tightly double time wrap करना है फिर से देखे फ्रेंड स्टार्टिंग का कोड ले लेंगे और आगे के जो तीन quad है इन्हें wrap करेंगे कि आखे यहां पर अब पूरा डिजाइन मैंने बना के complete कर लिया है देखे फ्रेंड पर्फल कलर के कॉड से भी डिजाइन बना दिया है और यहां पर जो स्टार्टिंग में wrap किया था उसमें से देखी जो कॉड बचा हुआ है यहां पर मैंने इस तरह का डिजाइन बना दि तो यहां पर मैंने सभी जगहों पर बना लिया है इसके बाद यहां पर दिखाऊंगे और यहां पर देखी लिपंगे, जो को दिखाऊंगे अभी जो कोड रैप किया मार यहां पर बचा हुए है, तो सबसे पहले हमें इस तरह से कड छोड़ायम है, और छोडने के बाद इसमें से हमें quards को ये देखिए, दो-दो quards को इस तरह से ले लेना है, अलग-अलग कर लेना है, तो बीच में दो quards, और साइड से दो-दो quards, और इनको लेते हुए एक बाड़ा सा यहां पर simple knot लगा लेना है, tightly knot लगा लेना है, ये देखिए, जरा सा qu को बीच में से खीच देंगे, अब इसके बाद देखिए, फिर से हमें एक quards ले लेना है, दोनों तरब 4-4 quards आ गया है, तो यहां से starting से एक quards ले लेना है, और आगे के जो तीन quards हैं, बच्चे हुए, इन्हें हमें double-double time, फर्स्ट वाले quards पे wrap करना है, ये देखिए, फिर दूसरी तरब, देखिए, फ्रेंट, फिर से फर्स्ट वाला quards लेना है, और आगे जो तीन quards बचे हैं, इन्हें हमें double-double time, फर्स्ट वाले quards पे tightly wrap करना है, तो एक-एक करते हुए, यहां पे तीनों quards को wrap कर लेंगे, अब यहां पर देखिए, लास्ट में, ये जो quards आगे है, इन्हें भी cross में करते हुए, एक दूसरी के साथ, इन्हें tightly wrap कर लेना है, तो यहां पर भी देखिए, इन दोनों quards को ले लेना है, और इसमें हमें pink color का बड़ी size का beads डाल देना है, इस तरह से डाल दिया, और beads को डालने के बाद, अब यहां से दो quards लेना है, और इस cord पर आगे के जो दो quards बचे हैं, इन्हें हमें double double time wrap करना है, तो यह देखिए, second वाले cord को भी wrap कर लेना है, इस तरह से, फिर दूसरी तरह आजाना है, फिर से एक cord छोड़ देंगे, और second वाले cord को लेंगे, और इसके आगे के जो दो quards हैं, उनको उसके उपर double double time wrap क कर लिया, अब ही देखिए, tightly wrap कर लिया, फिर इन दोन cord को एक दूसरे के साथ wrap कर लेना है, यह देखिए, tightly wrap कर लिया, तो यहां पर डिजाइन इतना बन गया है, अब ऐसे ही, यहां पर भी हमें, यहां पर बना लेना है, कर लेको ड़ एक आखख से के का लिया, अवहां प्रीयों, यहां भी हमें जइए, रजआख के दो तो चオं को रहाती है, हैं जएवाजाण के कर लेकी संचे वеспराद Come Teacher News झारत बना है तो यहां पर देखे फ्रेंड्स दोनों तरफ से फोर फोर कॉर्ड छोड़ देंगे परपल और बीच में यलो कलर की एट कॉर्ड है यानि दोनों एटेट कॉर्ड हम यहां पर एक नॉट लगाया लेंगे कट नहीं करेंगे और बाकी जो एक्ष्रा कॉर्ड रहेंगे इन्हें हमें सीजर से हाफ अप इंच पे कट कर लेना है तो यहां पर देखे फ्रेंड लाइटर की मदर से कॉर्ड को हलका सा मेल करना है और पीछे के तरफ हमें सारे कॉर्ड को चिपकाना है तो यहां पर देखे फ्रेंड सारे कॉर्ड को कट करके और लाइटर की मदर से मेल करते हुए पीछे के तरफ चिपकाना है तो यहां पर देखे फ्रेंड सारे कॉर्ड को सिर्फ यहां पर देखें डिखें तो यहां पर देखें हैं उत्यान्य निप पर कर दो क्ऌर को खेंगे और और रइबं को एक दूसरी के ऊपर नहीं राइप करना है तुग अधर गानाomas लिया six time यानि three three time दोनों तरब से फिर से दो कॉड ले लेना है तो एक बार right एक बार left यह देखे इस तरह से right and left फिर से एक बार right एक बार left एक बार right एक बार left सो अभी यहाँ पर देखे friends knot लगाके complete कर लिया है बराबर में right और left hand से और इसके बाद हमारे पास यहाँ पर three inch की round ring है अभी इस ring को हमें quads के साथ इस तरह से attach करना है तो यहाँ से हम एक quads ले लेंगे और ring के अंदर से निकालते हुए quads को और इस तरह से हमें double time quads को ring के उ उपर लगाएंगे एकदम tightly लगाना है फिर से second quarter ले लेना है यहाँ से रिंग के अंदर से निकालेंगे और इसको भी रिंग के उपर tightly यह देखे रैप करना है तो यहाँ पर yellow color के जितने भी quads है not लगा लिया है right और left hand से इन्हें इस तरह से हमें लगा लेना है अब यहाँ पर देखे फ्रेंड यह जो purple color का cord है इसमें मैंने one two three यानि एक बार right से एक बार left से cord को एक दूसरे के उपर three three time मैंने रैप किया उसको रिंग के उपर attach कर दिया one two three four five six यहाँ पर भी देखे 6 यानि right से six left से six इस तरह से cord को एक दूसरे से रैप कर लिया और यहाँ पर रिंग के उपर attach कर लिया यहाँ पर आगे के तरफ जिससे की इस mirror का base बना रहेगा तो यहाँ पर भी एक बार right और left से three three time मैंने cord को एक दूसरे के उपर रैप कर लिया है और यहाँ पर भी देख सकते one two three four five six यानि एक तरफ से six एक तरफ से six अब यह के cord को देखिए उठा उठा के और रिंग के उपर हमें यहाँ पर एकदम आराम से रैप करना है यह देखिए इस तरह से यहाँ पर खीचते हुए cord को खीचते हुए ring के उपर attach करेंगे तो यह अच्छी तरह से यहाँ पर fix हो जाएगा इसको भी हम रिंग के आगे के तरफ double time रैप करेंगे एक के cord को उठा उठा के रैप करेंगे देखिए friends यहाँ पर मैं इसलिए आगे के तरफ रैप कर रही हूँ क्योंकि जो हम यहाँ पर बास्केट बना रहे हैं यह आगे के तरफ जूके नहीं इसलिए दोनों तरफ से support इसलिए इस कॉर्ड को मैं आगे के तरफ रैप कर रही हूँ अब इसके बाद देखिए यहां पर जो जगा खाली है यहां पर अलग से एक्स्ट्रा कॉर्ड लगाएंगे तो यहां पर देखी फ्रेंड्स एक मीटर का मैंने पलपर कलर का कॉर्ड ले लिया है यहां पर देखी फ्रेंड्स जो कॉर्ड मैंने लिया है तो यहां यह जो डिजाइन बनाया था इसमें से जो कॉर्ड बचा था उनी को मैंने लाइटर की मदद से जॉइन करके यानि चिपकारते हुए कॉर्ड को एक मीटर का बणा लिया है और इसी इस तरह से double करते हुए ring के उपर यहाँ पे attach कर लेना है cord को और side से एक एक बार हम यहाँ पे cord को फिर से wrap कर लेंगे यह दिखिए इस तरह से wrap कर लेना है अभी दूसरे तरह फिर से हम purple color का 1 मिटर का cord फसाएंगे यहाँ पे 2 kard है तो एक और फसाद υτब तो 4 kard हो जाएगा एधिखेँ इस तरह से 1 kard को फसाद माता है और को फसाने के भार फिर से एक एक भार को रैप कर लेरेना है कि इसकी ऒफिर से बाइब यह जो जगह खाली है यहाँ पर हम यलो तरफ से एक एक बार रैप कर लेना है फिर से हमने 4 chord ले लिया है और एक एक simple not यहाँ पर 4 chords को ले लेके लगाते जाएंगे अभी ही yellow color के 4 chord ले ले लेंगे और फिर से यहाँ पर not लगाएंगे यह देखें इस तरह से 4 4 chord लेके और यह पूरा round not लगा के complete करेंगे 4 4 chord से देखें फरेंट first round complete कर दिया है simple knot लगाते हुए इसके बाद फिर से अभी दो purple और दो yellow cord ले लेंगे इस तरह से और इन्हें लेके हमें फिर से simple knot लगाना है यह देखिए इस तरह से simple knot लगाएंगे तो यहाँ पर अभी देखिए friends 2 knot लगाएंगे simple यहाँ पर हमें 2 knot लगा लेना है यह दिखिए लगा लिया यह दिस सेकेंड रौण में 2 knot लगाना है फिर आगे के तरफ दो yellow दो purple cord लेना है और फिर सी यहाँ पर हम 2 knot लगाएंगे simple एकी साथ 2 knot लगाना है यहाँ फस्ट राउन में एक-एक लगाया second round में 2 knots लगाेंगे तो यहां पर भी देखिसे इसी तरह से 2-2 knots लगा कि यह राउन eight Q करेंगे तो अब यहां पर देखिसे फ्रेंट पूरा बास्के बना कि मैंने їх up कर दिया और यहां पर देखिए स् kalks यहbooks स्टाइटिंग में 1-0 फिर 2-0 dan फिर फोर्थ नमबर में फिर दो now और उसके बाद मैंने एक-एक नौट लगाया है गहीे अगर आप चाहें तो एक-एक नौट लगा के पूरा बास्किट यहाँ पर तयार कर सकते है अपने तो अब इसके बाद यहां पर देखें फ्रेंड हाफ मीटर का यलो कलर का कॉड ले लिया है तो सारे कॉड्स को हमें इस तरह से लेते हुए और यहां पर हम सिंपल नॉट लगा के इस बास्केट को पैक करेंगे जैसे सिंपल नॉट लगाते हैं सिंपल स्क्वेर नॉट यह द हो जाएगा तो अब यहां पर दिखी फ्रेंड्स एक कोड हमें इस तरह से खीच लेना है जिसे की पूरा कॉड बराबर में आ जाएगा अब यहां पर हम 3 इंच पर कॉड्स को कट कर लेंगे सारे कॉड्स को कट कर लेना है और कट करने के बाद फ्रेंड्स अपने चॉइस से यहां पर हमें इस कॉड्स में दो दो कॉड्स को लेते हुए और इसमें हम बैल फसा लेंगे यह देखिए इस तरह से कॉड्स को कट करके और इसमें में बैल लगा लेना है और यह जो छोट कि इसके बार यहां पर दिधिकी ओपर जाएंगे जो फ़ोट चोड़ा था तो यहां पर फोरकोड है, यहां पर हम प्रच कि अगर तरफ लगाना है लिंध्या नाट लाचा लादा लिए इस तरह से अब यहां पर दो नॉट लगा लिया है देखे एक दो इसे बाद ही 1.5 इंच की इनको हमें यहां पर लगाना है तो एक कॉड को हमें रिंग के अंदर से निकाल लेना एक बाहर के तरव रखना है और इस तर से अभी हमें आपर सिंपल स्क्वेर नॉट लगा के पूरा रिंग हमें कवर करना है यह देखे इस तरह से सिंपल नॉट लगाना है रिंग के उपर से हमें अराम से रिंग के उपर से नॉट लगाते जाएंगे अभी दूसरी तरफ भी सिंपल नॉट लगाना है यानि दोनों तरफ से हमें नॉट लगा के सेंटर में स्टॉप करना है यहां पर पूरा रिंग दोनों तरफ से नॉट लगाते हुए कवर कर लिया है इसके बाद यह एक्स्ट्रा कॉर्ड था उन्हें सीजर से कर्ट कर लिया है और लाइटर से हलका सा मेल करते हुए नहीं है यहां पर चिपका देना है इस तरह सी यह माइकरम का मीरर विद माइकरम का फ्लावर वाल हैंगिंग बनके कम्प्लीट हो गया यह यह यूनिक और डिफ्रेंट सा मीरर विद फ्लावर वाल हैंगिंग आप सभी को पसंद आएगा यदि फ्रेंट्स वीडियो पसंद आती है तो जरूर लाइक कर दीजेगा शेर जरूर करिएगा फ्रेंट्स और फैमली के साथ कॉमेंट करके जरूर बताइगा आप सबको मेरी वीडियो कैसी लगी और साथ में चैनल को अगर अभी तक आप सबने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे नोटिफिकेशन वेल को जरूर और रखिएगा आगे के वीडियो के लिए तो तक यू फो वाचिग मैं वीडियो बाइगा